नेता कभी कभी जनता के साथ भी राजनीति का खेल खेल ही लेते हैं। नीतीश ने अपना आखिरी चुनाव कहकर एक काम तो कर ही लिया है कि आखिरी चरण से पहले सारी चर्चा खुद की तरफ और अपनी पार्टी की तरफ कर ली। क्या जनता, क्या नेता, सब नीतीश की ही बात कर रहे हैं। यह भी क्या किसी दांव से कम है कि आखिरी समय में वोटिंग से पहले इस स्तर का प्रचार हासिल कर लिया जाए। अब समय है कि बात की जाए नीतीश के इस दांव के सियासी मायनों की। कई बातें हो रही हैं। नीतीश की पार्टी ने तो उनके बयान पर सफाई देनी भी शुरू कर दी। वैसे कोई बड़ी बात नहीं होगी अगर नीतीश बाबू इस बयान की आड़ में कोई बड़ा खेल खेलने की तैयारी कर रहे हैं। अभी आप देखिए ये रिपोर्ट और समझिए कि इस बयान के बाद सियासी पारा कहां पहुंच गया है।
ये मेरा अंतिम चुनाव है, अंत भला तो सब भला। अब आप बताइए, वोट दीजिएगा ना इनको, हाथ उठा के बताइए।
बिहार के मुख्यमंत्री और जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीतीश कुमार ने बिहार विधानसभा चुनाव के अंतिम चरण में चुनाव प्रचार के दौरान कहा कि यह उनका अंतिम चुनाव है।
और ये मेरा अंतिम चुनाव है, अंत भला तो सब भला। अब आप बताइए, वोट दीजिएगा ना इनको, हाथ उठा के बताइए।
नीतीश के इस बयान के बाद सियासी तपिश एकाएक काफी बढ़ गई है। बिहार से लेकर राष्ट्र की राजनीति में उनके इस बयान के मायने तलाशे जा रहे हैं। कोई इसे निराशा कह रहा है तो कोई इसे नीतीश के रिटायरमेंट से जोड़ रहा है।
अब आप बताइए, वोट दीजिएगा ना इनको, हाथ उठा के बताइए। अब परसों एक एक आदमी वोट दे करके भारी मतों से विजयी बनाइएगा। अब तक जितना विजयी बनाए हैं उससे भी कई गुना ज्यादा वोट से विजयी बनाइएगा, यही हम आग्रह करने आए।
बिहार के विपक्षी दल मुख्यमंत्री के इस बयान को चुनाव में उनकी हार स्वीकारने से जोड़कर देख रहे हैं। हालांकि नीतीश कुमार के बयान के तुरंत बाद ही उनकी पार्टी जदयू की ओर से प्रदेश अध्यक्ष वशिष्ठ नारायण सिंह और प्रवक्ता अजय आलोक ने सामने आकर इस बयान को आज अंतिम दिन के चुनाव प्रचार से जुड़ा हुआ बताया। राज्यसभा के उपसभापति और नीतीश कुमार के बेहद खास माने जाने वाले हरिवंश ने नीतीश कुमार के अंतिम चुनाव वाले बयान को स्पष्ट करते हुए कहा कि नीतीश जी ने कहा है कि यह उनका आखिरी चुनाव है, वे राजनीति में हैं और आगे भी बने रहेंगे। प्रदेश अध्यक्ष वशिष्ठ नारायण ने कहा कि नीतीश ने बिहार को खड़ा किया है, जब तक पार्टी चाहेगी नीतीश कुमार काम करते रहेंगे। जब वे चुनाव लड़ ही नहीं रहे तो यह अंतिम चुनाव कैसे? सार्वजनिक जीवन जीने वाले, राजनीति करने वाले कभी रिटायर नहीं होते। वशिष्ठ नारायण सिंह ने कहा कि नीतीश कुमार ने पार्टी के उम्मीदवार के लिए कहा था कि चुनाव में अंतिम भाषण है। उन्होंने कहा कि इस तरह का फैसला नीतीश कुमार कैसे ले सकते हैं।
उन्होंने बिहार को सजाया, संवारा और खड़ा किया है। बिहार अब विकासशील से विकसित राज्य बनने की तरफ अग्रसर है। उन्होंने बिहार का मैप बनाया है। देश के मानचित्र पर बिहार है। वशिष्ठ नारायण सिंह ने कहा कि राजनीति करने वाले और सामाजिक जीवन में काम करने वाले लोग कभी रिटायर नहीं होते। अंतिम दम तक जिन वसूलों पर चलते हैं, जो राह लोग चुनते हैं, उस पर बने रहते हैं। गांधी, लोहिया, जयप्रकाश जैसे पुरोधा कभी रिटायर नहीं हुए। लोग जब घर बैठ ही जाते हैं तब भी उनकी राजनीति में दिलचस्पी बनी रहती है और वे वहां से भी राजनीति करते रहते हैं। बहरहाल बीच चुनाव में नीतीश कुमार के अंतिम चुनाव वाले बयान के बाद डैमेज कंट्रोल की हर मुमकिन कोशिश जारी है।
और ये मेरा अंतिम चुनाव है, अंत भला तो सब भला। अब आप बताइए, वोट दीजिएगा ना इनको, हाथ उठा के बताइए।
जहां तक नीतीश कुमार की शख्सियत का सवाल है, उन्हें बेहद मंझा हुआ और गूढ़ नेता माना जाता है।
पहले वोट दे, दे दीजिएगा और वोट देने के बाद आइएगा तो घर में खाना बनाइएगा, खाइएगा, और घर के बाकी लोगों को भी कह दीजिएगा कि जाओ पहले वोट दे के आओ, तब खाना खिलाएंगे।
प्रदेश से लेकर देश की सियासत में उनकी अलग और खास पहचान है। उनके बारे में कहा जाता है कि बिना सोचे समझे वो कोई बयान यूं ही नहीं देते। ऐसे में उनके अंतिम चुनाव वाले बयान को लेकर मतलब निकाले जाने का सिलसिला जारी है। बीते दिन एक न्यूज चैनल को दिए गए इंटरव्यू में जब नीतीश कुमार से पूछा गया कि क्या यह उनका आखिरी चुनाव है, इसके जवाब में नीतीश कुमार ने कहा कि यह सब चीज मत पूछिए, यह ऊपर वाले पर निर्भर है। हम लोग तो काम करते हैं, कोई रहता है क्या? अनिश्चित काल के लिए कोई रहता है क्या? जब तक लोग चाहेंगे वे काम करेंगे, जब तक इच्छा होगी काम करते रहेंगे। इन सब चीजों पर कभी कुछ सोचा जाता है क्या? इधर नीतीश कुमार के बयान पर नेताओं की प्रतिक्रिया सामने आई है। कांग्रेस के महासचिव रणदीप सिंह सुरजेवाला ने उनके इस बयान को नीतीश बाबू की निराशा के रूप में उद्धृत किया है। लोजपा नेता चिराग पासवान ने कहा कि उनसे ऐसे बयान की अपेक्षा नहीं थी, उन्हें मैदान छोड़कर नहीं भागना चाहिए था। इधर राजद नेता तेजस्वी यादव ने कहा है कि उन्हें नीतीश कुमार से ऐसे ही बयान की उम्मीद थी। वे पहले से ही कह रहे हैं कि नीतीश थक चुके हैं। तेजस्वी ने नीतीश के इस बयान को चुनाव में उनकी हार मान लेने से जोड़ा। कहा कि राजनीति से संन्यास लेने की घोषणा कर नीतीश कुमार ने उनकी बात मान ली है। नीतीश के बयान के असल मायने क्या हैं, ये तो नीतीश ही जाने कि वो क्या कहना चाह रहे थे और आगे क्या करेंगे।
पहले वोट दे, दे दीजिएगा और वोट देने के बाद आइएगा तो घर में खाना बनाइएगा, खाइएगा, और घर के बाकी लोगों को भी कह दीजिएगा कि जाओ पहले वोट दे के आओ, तब खाना खिलाएंगे। भारी संख्या में वोट देंगे और भारी मतों से विजयी होंगी और पुनः एन डी ए की सरकार बनेगी और बिहार को केंद्र और राज्य मिलकर के नई ऊंचाइयों तक पहुंचाएगा। हम सब बिहार को एक विकसित राज्य के रूप में परिणत करेंगे।
Bureau report, parliamentary business.
और ये मेरा अंतिम चुनाव है, अंत भला तो सब भला। अब आप बताइए, वोट दीजिएगा ना इनको, हाथ उठा के बताइए।